हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 16 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए अगर आपको ग्रामीण परिवेश की ई बुक डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले 2021 और 22 के कुछ अवार्ड देख लेते हैं। तो एबेल पुरस्कार ध्यान रखेंगे जो कि गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ये 2022 का किसे दिया गया तो डेनिस सुलिवन को जो कि अमेरिका के हैं, और 2021 का किसे दिया गया तो लास्जलो लोवास को जो कि हंगरी के हैं। मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता तो हरनाज कौर संधू ने। वहीं अगर बात की जाए मिस वर्ल्ड 2021 तो कैरोलिना विलावस्का ने। ठीक है, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों नाम अच्छे से ध्यान रखेंगे। अगला याद रखना है कि प्रित्जर पुरस्कार 2022 ये किसे दिया गया तो फ्रांसिस केरे को प्रित्जर पुरस्कार 2022, और दोस्तों ये वास्तुकला के क्षेत्र में दिया जाता है। Dada Saheb Phalke international film festival award 2022 में अगर देखें तो जो बेस्ट एक्टर का अवार्ड है वो मिला है रणवीर सिंह को, फिल्म किसके लिए 83 के लिए। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे दिया गया तो कृति सेनन को, कौन सी फिल्म के लिए तो ध्यान रखेंगे मिमी फिल्म के लिए। और फिल्म ऑफ द ईयर किसे चुना गया तो पुष्पा द राइज, ये जो है फिल्म ऑफ द ईयर रही। तो ये सभी अवार्ड आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन को आईजीबीसी की ओर से ग्रीन रेटिंग दी गई है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Agra cantt को। अगला क्वेश्चन है, पेंगुइन प्रकाशन किसके जीवन पर एक नई किताब राइटर रिबेल सोल्जर लवर जुलाई में रिलीज करेगा? तो ये जो पुस्तक होगी ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय के जीवन पर ये आधारित होगी। और दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की अगर आपको लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप इस PDF ebook को डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों ये जो PDF ebook है इसमें हमने करंट अफेयर के साथ साथ यूपी जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को भी कवर किया है। तो और इसे अगर डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एयर क्वालिटी इंडेक्स में देश का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, हापुड़। अगला क्वेश्चन है, टाइम्स द्वारा जारी 50 मोस्ट डिजायरेबल मैन 2020 की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन रहे? तो इसमें जो है शीर्ष स्थान पर रहे सुशांत सिंह राजपूत, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हीडलबर्ग सीमेंट ने किस देश में दुनिया का पहला C O two neutral cement plant की योजना बनाई? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, स्वीडन। अगला क्वेश्चन है, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 जून को, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। किस देश ने हाल ही में पहली बार फीफा ई नेशंस कप 2022 के लिए क्वालिफाई किया? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, भारत ने। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राबता मुहिम अभियान चलाया है? तो जो राबता मुहिम अभियान ये पंजाब सरकार की ओर से चलाया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसने वर्ष 2021 का international business book of the year award जीता? तो ये जीता है नितिन राकेश और जेरी विंड ने, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय शुगर इंस्टीट्यूट यानी कि एनएसआई के द्वारा देश में पहली बार बायो स्रोत से नैनो सिलिका खोजी गई। एनएसआई कहाँ पर स्थित है? यानी राष्ट्रीय शुगर इंस्टीट्यूट जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश के कानपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट एनएसआई ने गन्ने की खोई की राख में नैनो सिलिका की खोज की है। दोस्तों वैसे देखा जाए कि जो नैनो सिलिका है ये कई अन्य स्रोतों से भी मिलता है और ये मिला भी है, लेकिन हुआ क्या है अभी कि बायो स्रोत से जो है ये देश में पहली बार खोजा गया, यानी जो राख थी, खोई की राख, उसमें जो है नैनो सिलिका की खोज की गई है। तो इस वजह से ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि वायु स्रोत से जो है नैनो सिलिका देश में पहली बार खोजी गई है। इसे राख से निकालने की तकनीकी भी एनएसआई ने विकसित की और अब इसे जो है पेटेंट कराया जा रहा है। नैनो सिलिका पार्टिकल्स द्वारा उद्योग, पेंट और बैटरी उद्योग, lithium ion batteries, nano fertiliser हो गया, इसमें इस्तेमाल होता है। और जो नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट है ये कानपुर में स्थित है, तो ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि हाल ही में जो नैनो सिलिका है ये बायो स्रोत से खोजी गई है देश में पहली बार, तो जो नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट है ये कहाँ पर स्थित है, ये पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखेंगे कानपुर में ये स्थित है, ठीक है। और किसने जो है नैनो सिलिका को खोजा है बायो स्रोत से? तो नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट ने, एनएसआई के द्वारा जो है इसे खोजा गया। दोस्तों वैसे देखा जाए कि जो नैनो सिलिका पार्टिकल्स हैं इनका उपयोग क्या होता है, तो पेंट, दवा उद्योग में इसका यूज़ किया जाता है, पेंट के जो पेंट होता है उसमें यूज़ किया जाता है। इसके साथ ही बैटरी उद्योग में लिथियम आयन बैटरीज में इसका उपयोग होता है, नैनो फर्टिलाइज़र आदि में इसका इस्तेमाल जो है किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे जो नैनो पार्टिकल्स हैं, जो नैनो सिलिका है, ये पहली बार बायोस्रोत से देश में खोजा गया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में इजरायली तकनीकी पर आधारित कितनी हाई टेक नर्सरी स्थापित होंगी? तो 150 जो है हाई टेक नर्सरी स्थापित होंगी जो कि इजरायली तकनीकी पर आधारित होंगी। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने बागवानी को बढ़ावा देने और ग्रामीण आजीविका में सुधार के दोहरे उद्देश्य की पूर्ति के लिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम की योजनाओं के तहत इजराइल की तकनीकी पर आधारित 150 हाईटेक नर्सरी स्थापित करने का निर्णय लिया। दोस्तों इस स्कीम में यानी ये जो योजना है इसमें जो 150 हाईटेक नर्सरी स्थापित की जाएंगी तो उनमें जो है कौन-कौन से पौधे होंगे, तो इसमें जो है बेर होगा, अनार की जो नर्सरी है वो होगी, कटहल, नींबू, आम, अमरूद, मोरिंगा, ड्रैगन फ्रूट आदि जैसे फल और स्थानीय भौगोलिक परिस्थितियों तथा आसपास के क्षेत्रों के आधार पर मांग के अनुसार कई सब्जियां उगाने के लिए प्रत्येक जिले में दो हाईटेक नर्सरी विकसित की जा रही हैं। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या फैसला किया है कि प्रदेश में सभी जिलों में 150 हाईटेक नर्सरी स्थापित की जाएंगी और एक ज़िले में जो है दो हाईटेक नर्सरी स्थापित की जाएंगी। ठीक है, तो और इसके तहत जो है कौन-कौन से फल और सब्जियां जो है इसमें उगाने का काम किया जाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी सब्जियां और फल यहाँ पर दिए गए हैं, अनार, कटहल, नींबू, आम, अमरूद, इसके अलावा ये सारे यहाँ पर जो है दिए गए। तो ध्यान रखेंगे क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि ये जो हाईटेक नर्सरी होंगी ये किस देश की तकनीकी पर आधारित होंगी, तो इसराइल की तकनीकी पर ये आधारित होंगी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस वन्य जीव सेंचुरी को टाइगर रिजर्व के रूप में स्थापित करने का निर्णय लिया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Ranipur sanctuary को। योगी सरकार ने चित्रकूट का जो रानीपुर सेंचुरी है इसे रानीपुर टाइगर रिजर्व के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया। ये प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व होगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसकी घोषणा राज्य वन्य जीव बोर्ड की बैठक के बाद की है।
योगी सरकार चित्रकूट की सेंचुरी को, जो रानीपुर सेंचुरी है, इसे रानीपुर टाइगर रिजर्व के रूप में विकसित करने जा रही है। और दोस्तों ये प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व होगा, तो ये बात ध्यान रखेंगे, चौथा टाइगर रिजर्व ये होगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसकी घोषणा जो है राज्य वन्यजीव बोर्ड की बैठक में की है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे कि जो रानीपुर सेंचुरी है चित्रकूट में ये स्थित है और इसे जो है अब रानीपुर टाइगर रिजर्व के रूप में विकसित किया जाएगा। ठीक है, और ये प्रदेश का कौन से नंबर का टाइगर रिजर्व होगा, तो ये प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का खिताब जीता? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, हरियाणा ने। मेजबान हरियाणा ने अंतिम दिन, यानी कि दोस्तों जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स ही हरियाणा में आयोजित किए जा रहे थे, तो जो मेजबान हरियाणा था इसने अंतिम दिन बावन स्वर्ण पदक के साथ खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का खिताब जीता। हरियाणा ने 39 यानी उनतालीस रजत पदक जीते, इसके साथ ही छियालीस कांस्य पदक जीते और कुल मिलाकर के जो हरियाणा है इसने एक सौ सैंतीस पदक जीते हैं। यह किसी भी राज्य के द्वारा जीते गए सबसे अधिक पदक हैं, इसी वजह से जो हरियाणा ये पहले स्थान पर रहा। इसी बीच अगर देखा जाए कि दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य रहा, तो ध्यान रखेंगे दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र ने 45 स्वर्ण पदक जीते हैं, 40 रजत पदक जीते हैं और 40 कांस्य पदक जीते हैं। कुल मिलाकर के 125 पदकों के साथ ये सेकंड नंबर पर रहा। वहीं अगर देखा जाए थर्ड नंबर पर कौन सा राज्य है, तो थर्ड नंबर पर आता है कर्नाटका। जो कर्नाटक है ये थर्ड नंबर पर आता है और कर्नाटक ने कितने पदक जीते हैं, तो ध्यान रखेंगे इसने 22 स्वर्ण पदक जीते हैं, 17 रजत पदक जीते हैं और 28 कांस्य पदक जीते हैं। और कुल मिलाकर के जो कर्नाटक है उसने 67 यानी कि सड़सठ पदक जीते हैं। तो ध्यान रखेंगे खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का खिताब जो है वो किसने जीता, तो ये जीता है हरियाणा ने। और हरियाणा ने कुल मिलाकर के कितने पदक जीते, तो एक सौ सैंतीस पदक हरियाणा ने जीते हैं। वहीं हरियाणा ने स्वर्ण पदक कितने जीते, तो 52 यानी कि बावन स्वर्ण पदक हरियाणा ने जीते हैं। दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स अगर इसकी बात की जाए तो जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है ये कब स्टार्ट हुए थे, तो 4 जून को ये कई स्थानों पर शुरू हुए, जिसमें हरियाणा के पंचकुला में बड़ी संख्या में आयोजन हुए थे। ठीक है, तो 4 जून को ये शुरू हुए थे और इसका जो समापन है वो कब हुआ, तो 13 जून को इसका समापन हुआ खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का। दोस्तों इसमें जो मेज़बान था हरियाणा, यहाँ, यहाँ पर जो है तीन सौ अट्ठानवे एथलीटों के साथ सबसे बड़े दल को मैदान में उतारा गया।
इसके बाद जो है महाराष्ट्र तीन सौ सत्तावन के साथ। यानी अगर ये पूछा जाता है कि सबसे बड़ा दल जो है ये किसका रहा, तो हरियाणा का, क्योंकि हरियाणा ने तीन सौ अट्ठानवे एथलीटों को इसमें उतारा और दूसरे पर रहा था महाराष्ट्र जिसने तीन सौ सत्तावन एथलीटों को उतारा था। ठीक, तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर आप। और दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स में जो है ये कौन सा संस्करण था, तो ये भी ध्यान रखेंगे, ये चौथा संस्करण था। और दोस्तों इसमें जो है सभी भारत के 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से कितने एथलीटों ने भाग लिया था, तो 4700 एथलीटों ने इसमें भाग लिया था। तो ये सारी बातें आपको जो है खेलो इंडिया यूथ गेम्स से संबंधित ध्यान रखनी है। और जो विनर रहा यानी कि जो पहले स्थान पर राज्य रहा वो रहा है हरियाणा, तो इसका नाम आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हरियाणा की बात है तो सबसे पहले मैप में देखेंगे कि हरियाणा है कहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है मैप में हरियाणा। दोस्तों जो हरियाणा है इसकी कैपिटल क्या है, तो चंडीगढ़ इसकी कैपिटल है। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर और हरियाणा के गवर्नर हैं बंदारू दत्तात्रेय। वहीं अगर बात की जाए कि हरियाणा में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो ध्यान रखेंगे आप दस, दस यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है। और राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो पाँच यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है। और हरियाणा जो है ये किन किन राज्यों की सीमा को साझा करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पंजाब हो गया, इसके साथ ही राजस्थान हो गया और यहाँ पर उत्तर प्रदेश भी है। और ऊपर की ओर आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश है और यहाँ पर जो है उत्तराखंड की सीमा को भी ये टच करता है। तो ये सारे राज्य हैं जिनकी सीमा को हरियाणा टच करता है। अगला क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन प्लांट का लोकार्पण कहाँ पर किया? तो अभी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंदौर में, जो मध्य प्रदेश का इंदौर है, यहाँ पर एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन प्लांट का लोकार्पण किया है। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश राज्य के इंदौर में, ठीक ध्यान रखेंगे कहाँ पर, इंदौर में 550 टन क्षमता वाले गोवर्धन यानी कि बायो सीएनजी प्लांट का उद्घाटन किया। ये एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट है जिसको तैयार करने की कुल लागत जो है कितनी आई है, तो 150 करोड़ रुपए जो है इसमें कुल लागत आई है। ध्यान रखेंगे 150 करोड़ इसमें लागत आई है। Gobardhan plant waste to wealth innovation की अवधारणा पर आधारित है। ठीक है, Indore Gobardhan bio CNG plant प्रतिदिन ये कितनी सीएनजी जो है उत्पादित करेगा, तो सत्रह हज़ार किलोग्राम, सत्रह हज़ार किलोग्राम सीएनजी और 100 टन प्रतिदिन जैविक खाद का उत्पादन ये करेगा। ठीक, तो ध्यान रखेंगे आप कि हाल ही में एशिया का जो सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट है इसका उद्घाटन किसने किया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। और कहाँ पर ये जो है स्थापित किया गया, तो मध्य प्रदेश में ये स्थापित किया गया, इंदौर में ये स्थापित हुआ है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, अग्निपथ भर्ती योजना के तहत युवाओं को सेना में कितने साल के लिए भर्ती की जाएगी। तो अग्निपथ जो भर्ती योजना है ये शुरू की गई है सरकार की ओर से और इसमें जो है चार साल के लिए युवाओं को भर्ती किया जाएगा। दोस्तों सरकार की तरफ से सेना में भर्ती के लिए एक योजना लॉन्च की गई है। कौन सी योजना? तो ध्यान रखेंगे अग्निपथ, अग्निपथ भर्ती योजना। इसके अंतर्गत क्या होगा दोस्तों? इसके अंतर्गत सेना में चार साल के लिए अग्निवीरों अर्थात युवाओं को भर्ती किया जाएगा। यानी जो युवा इसमें भर्ती होंगे उन्हें अग्निवीर के नाम से जाना जाएगा। ये जो कदम है ये केंद्र सरकार की तरफ से सेना की औसत उम्र कम करने के उद्देश्य से उठाया गया। दोस्तों इसमें जो युवा शामिल होंगे इस भर्ती में उन्हें क्या कहा जाएगा? अग्निवीर। ठीक, ध्यान रखेंगे अग्निवीर उन्हें कहा जाएगा। अब दोस्तों इस योजना के तहत क्या प्रावधान है, सारी बातें यहाँ पर हम जानेंगे विस्तार से। तो दोस्तों इस योजना में पहली बात तो ध्यान रखेंगे चार साल के लिए नौकरी दी जाएगी। पहले साल जो युवा होंगे उनको चार दशमलव सात छः लाख का सालाना पैकेज दिया जाएगा। वहीं ये आखिरी साल यानी चौथी साल में ये सैलरी बढ़ करके छः दशमलव नौ लाख रुपए तक पहुंच जाएगी। वहीं चार साल की नौकरी पूरी करने के बाद जो इसमें युवा शामिल होंगे उन्हें ग्यारह दशमलव सात लाख रुपए जो है सेवानिधि के रूप में दिया जाएगा। ठीक, तो यहाँ से आपको ये सारी बातें यहाँ पर क्लियर हुई कि जो अग्निपथ भर्ती योजना सरकार द्वारा शुरू की गई है इसमें क्या होगा, इसके माध्यम से जो है युवाओं को सेना में भर्ती किया जाएगा और जो सेना में भर्ती किया जाएगा वो चार साल तक के लिए किया जाएगा। एक मेन बात यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि इसमें जो एज है, जो एज का क्राइटेरिया है वो रखा गया है साढ़े सत्रह साल से लेकर के इक्कीस साल तक। ठीक है, यानी इसी उम्र के बीच के जो युवा हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं। ठीक है, अब इसमें जो रही बात यह है दोस्तों कि जो युवा होंगे अगर वो देश की लड़ाई के दौरान अगर वो शहीद हो जाते हैं तो उनके परिवारजनों को एक करोड़ रुपए दिए जाएंगे और इसके साथ ही विकलांगता होने की स्थिति में जो है उन्हें अड़तालीस लाख रुपए दिए जाएंगे। तो ये दो बातें महत्वपूर्ण हैं, ये भी आपको ध्यान रखनी है। और सारी बातें यहाँ पर क्लियर हैं कि जो अग्निपथ भर्ती योजना है इसके माध्यम से सेना में भर्ती किया जाएगा युवाओं को। नौकरी कितने साल की होगी तो चार साल के लिए उन्हें जो है भर्ती किया जाएगा और इसके बाद जो है जब उनका रिटायरमेंट होगा यानी चार साल के बाद उनका जो है रिटायरमेंट कर दिया जाएगा तो उसी दौरान जो है उन्हें ग्यारह दशमलव सात लाख रुपए जो है सेवानिधि के रूप में भी दिए जाएंगे। ठीक, तो ये सारी बातें थी अग्निपथ भर्ती योजना से संबंधित। और दोस्तों एक बात और ध्यान रखेंगे कि जो अग्निपथ भर्ती योजना के तहत युवाओं को आज चयन किया जाएगा तो उन्हें जो है किसी भी तरह की कोई पेंशन नहीं दी जाएगी। ठीक, तो ये थी अग्निपथ भर्ती योजना। अगला क्वेश्चन है, विश्व रक्तदाता दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो जो विश्व रक्तदाता दिवस है ये मनाया जाता है चौदह जून को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा।
दुनिया भर में हर साल 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। इस दिन विश्व रक्तदाता दिवस के नाम से भी इसे जो है जाना जाता है। इस साल मेक्सिको अपने नेशनल ब्लड सेंटर के माध्यम से विश्व रक्तदाता दिवस की मेजबानी करेगा। और इस साल की थीम क्या रही? तो रक्तदान एकजुटता का काम है, प्रयास में शामिल हों और जीवन बचाएं, ये रही है थीम 2022 की। इस दिवस के लिए प्रत्येक साल डब्ल्यू एच ओ एक विषय तय करता है, यानी जो थीम जो निर्धारित की जाती है वो डब्ल्यू एच ओ की ओर से निर्धारित की जाती है। और डब्ल्यू एच ओ से संबंधित ध्यान रखेंगे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई है? तो 7 अप्रैल 1948 को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे 14 जून को कौन सा दिवस है? विश्व रक्तदाता दिवस। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान ये कब लॉन्च होगा? तो 2023 में जो है ये लॉन्च किया जाएगा। अंतरिक्ष और पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के अनुसार भारत 2023 में पहला मानव अंतरिक्ष मिशन यानी कि गगनयान और साथ ही पहला मानव महासागर मिशन लॉन्च करने का अनूठा गौरव प्राप्त करेगा। अंतरिक्ष और मानव महासागर मानव मिशन दोनों के लिए परीक्षण एक उन्नत चरण में विकसित हुआ है और ये जो उल्लेखनीय उपलब्धि है ये जो है 2023 की दूसरी छमाही में नई दिल्ली में विश्व महासागर दिवस उत्सव में बोलते हुए प्रदर्शित की जाएगी। तो ध्यान रखेंगे कि जो भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन है गगनयान, ये कब लॉन्च किया जाएगा? तो भारत का जो है 2023 की दूसरी छमाही में ये लॉन्च किया जाएगा और इसके साथ ही एक पहला मानव महासागर मिशन भी लॉन्च जो है इसी के साथ किया जाएगा। तो दोनों ध्यान रखेंगे, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन कौन सा है? गगनयान, और पहला मानव महासागर मिशन, तो इसे भी जो है साथ में लॉन्च किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 1986 के बाद पहली बार कौन सा देश फुटबॉल विश्व कप में पहुंचा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कनाडा। दोस्तों जो कनाडा है ये साल 1986 के बाद पहली बार फुटबॉल विश्व कप को क्वालिफाई करने वाला देश बना। कनाडा में टोरंटो में जमैका के फोर वन से हरा करके कतर 2022 फुटबॉल विश्व कप में खुद को क्वालिफाई किया। साल 1986 में पहली बार कनाडा में फुटबॉल विश्व कप के लिए खुद को क्वालिफाई किया था। ठीक, तो ध्यान रखेंगे कि कनाडा में टोरंटो में जमैका को, कनाडा जो है इसने टोरंटो में, कनाडा ने टोरंटो में जमैका को फोर वन से हराकर कतर 2022 फुटबॉल विश्व कप में खुद को क्वालिफाई कर लिया है। और दोस्तों 1986 के बाद जो है ऐसा पहली बार हुआ है कि कनाडा ने फुटबॉल विश्व कप के लिए क्वालिफाई किया। कनाडा 2022 फीफा विश्व कप के लिए क्वालिफाई करने वाली 20वीं टीम बन गई, जिसमें 21 नवंबर से 18 दिसंबर तक कतर में अंतिम पुरस्कार के लिए लड़ने वाले 32 देश इसमें शामिल होंगे। तो ध्यान रखेंगे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि काफ़ी लंबे समय के बाद जो कनाडा है ये फुटबॉल विश्व कप में हिस्सा लेगा, यानी विश्व कप के लिए इसने जो है खुद को क्वालिफाई किया है।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने फ्रूट्स सॉफ्टवेयर लॉन्च किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कर्नाटका। दोस्तों कर्नाटक सरकार ने हाल ही में योजनाओं के लिए आधार आधारित एकल खिड़की पंजीकरण के लिए किसान पंजीकरण और एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली फ्रूट्स या फ्रूट्स सॉफ्टवेयर जो है लॉन्च किया है। और दोस्तों फ्रूट्स सॉफ्टवेयर स्वामित्व को प्रमाणित करने के आधार कार्ड प्रमाणित करने के लिए आधार कार्ड और कर्नाटक की भूमि डिजिटल भूमि रिकॉर्ड प्रणाली का उपयोग करके एकल पंजीकरण की सुविधा प्रदान करेगा। अब सबसे पहली जो बात है वो ये है कि जो फ्रूट्स है, यहाँ पर आप देख रहे हैं फ्रूट्स वर्ड, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों फ्रूट्स का फुल फॉर्म आप ध्यान रखेंगे, the farmer registration and unified beneficiary information system, ये इसका फुल फॉर्म है। कई बार फुल फॉर्म से भी संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखेंगे फ्रूट्स का फुल फॉर्म। यह सुनिश्चित करने के लिए कि किसानों को विभिन्न सरकारी योजनाओं के तहत वितरित लाभों तक आसानी से पहुंच जो है वो प्राप्त हो, ऐसा इसका उद्देश्य है। कर्नाटक सरकार ने योजनाओं के लिए आधार आधारित एकल खिड़की पंजीकरण के लिए सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है। तो ध्यान रखेंगे कि जो कर्नाटक सरकार है इसने अभी जो है फ्रूट्स सॉफ्टवेयर लॉन्च किया। फुल फॉर्म ध्यान रखेंगे। इसका उद्देश्य क्या रहा? तो इसका उद्देश्य यही है कि जो कर्नाटक के लोग हैं उन्हें जो है विभिन्न सरकारी योजनाओं के तहत जो लाभ दिए जाते हैं उन तक पहुंच प्राप्त हो। ठीक है, तो फ्रूट्स सॉफ्टवेयर कहाँ से संबंधित हो गया? ये कर्नाटक से संबंधित हो गया। तो दोस्तों ये थे 16 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किया। हम देखते हैं कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये रहा कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि देश का सबसे बड़ा स्टील ब्रिज किस राज्य में बना, तो ये बिहार में बना और ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट था। लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज़ कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये रहा आज का क्वेश्चन। हाल ही में किस देश में अब गांजा रखना और उसकी खेती करना अपराध की श्रेणी में नहीं माना जाएगा? तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.